विरासत के साथ विकास का लहराया परचब। दुनिया ने माना भारतिय संस्कृती का दमखम। तुष्टी करण नहीं हर आस्था को मिली पहचा। विरासत रही है। भारत एक ऐसा देश रहा है जिसकी संस्कृती सनातन रही है। दurभाग्यवश इसकी संस्कृती पर बार बार आगहात होता रहा। इसे मानने वालों को कई प्रकार की अस्थियचार भी झेलने पड़े। लेकिन इससे भी दुखत स्कृतिती तो ये रही क स्वतंद्रता प्राप्ति के बाद भी इसकी उपेक्षा होती रही। तुष्टिकरण और वोडबैंक की राजनिती के कारण सत्ता द्वारा इसकी संग्रक्षन और संवर्धन पर कोई ध्यान नहीं दिया गया। लेकिन 21 सदी में राश्ट्री और राजनिती में नरेंद्र मोदी के रूप में एक ऐसे व्यक्तित्व का उदै हुआ जिन्होंने भारत की संस्कृती और धरोहरों के संग्रक्षन एवं संवर्धन का कीर्ती मान स्थापित किया। केद्र में सक्ता संभालने के साथ ही भारत की आस्था और धर्म को बचाए रखने और इसके फिर से उध्थान का बीड़ा उठाया। और सनातन धर्म, सभ्यता और सांस्कृतिक परमपरा को पूरी दुनिया में फिर से स्थापित करने का काम किया। प्रधानमंत्री बनते ही जिस प्रोजेक्ट की सबसे पहले श्री नरेंद्र मोधी ने घोशना की थी, वो था नमामी गंगी प्रोजेक्ट। मा गंगा में करोडों भारतियों की आस्था है। इस बात को ध्यान में रखते हुए राष्ट्रिय स्वच गंगा मिशन की शिरुवात कर गंगा का काया कल्प किया गया। और आज संयुक्त राष्ट्र ने नमामी गंगे को प्राकृतिक दुनिया को फुनर जीवित करने के लिए सीर्ष दस पहलों में से एक के रूप में मानिता दी है। आज सबसे लंबा रिवर क्रूज MV गंगा विलास उत्तर प्रदेश के बनारत से आसाम के डेवरोगड के बीच बत्तिस सो किलो मिटर की यात्रा करता है। गुजरात के पावागण में स्थित महाशक्ती पीट माकाली मंदिर के शिकर पर 500 वर्ष बाद पियम मोदी द्वारा धज़ा फहराई गई। मोदी सलकार की कुशल नेत रत्व में वारा नसी के काशी विश्वनात कॉरिडूर और कई अन्य परियोजनाओं ने शहर की गलियों, घाटों और मंदिर परिसरों का काया कल्प किया है। मध्यप्रदेश थित्प श्री महा का लोग का काया कल्प कर नया रूप दिया गया। इसके अलावा चार धाम रोड प्रोजेक्ट द्वारा चारों पवित्र धामों को और वेदर रोड के जरिये जोडा जा रहा है। प्रधानमंत्री मोधी ने व्यक्तिकत रूप से केदारनाथ में री डवलप्मेंट प्रोजेक्ट की प्रगती की मॉनिटरिंग की। पीयम मोधी ने केदारनाथ परिसर में आदी शंकराचार्य की नई प्रतिमा का अनावरण भी किया। जो सभ्यता और सांस्कृतिक की शाश्वत प्रतीक बनी रहेगी। सिर्फ हिंदू ही नहीं, सोवनाथ से केदारनाथ तक, अयोध्या से अजमेर तक, वारणसी से विलंकन्नी तक, मोधी सरकार महत्वपूर्न स्थलों को संगरक्षत करना अपना कर्स्त अव्यमानती है, चाहे वो किसी भी शेत्र या धर्म की हो, प्रसाद योजना के तहत हर धार्मिक स्थलों को पुनर जीवित किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने सिखों की आस्था के प्रमुख केंद्र हर मंदिर साहिब की FCRA में Foreign Contribution Regulation Act में रजिस्ट्रेशन कराई, लंगर से GST हटाया और ये 325 करोर सालाना टैक्स अब भारत सरकार भरती है। करतारपूर कॉरिडोर इतने सालों से रुका हुआ था, कोई सरकार इसे नहीं कर पाई। 120 करोर रुपे देकर कॉरिडोर भी बनाया। मोधी सरकार ने गुरु गोबिन सिंग जी का 350 वा प्रकाश पर्व और गुरु नानक देव जी का 550 वा वर्ष मनाया। सिक इंटरनाशनल स्टडी रिसर्च का सेंटर बनाया है। सिक राजपत का पुनर विकास कर करता विपत किया। इंद्या गेट के पास जॉज दफिफ्ट की दिशानी को मिटा कर नेताजी सुभाश चंडर बोस की प्रतिमा को स्थापित किया। भारती अनौसेना के जंडे सेंट जॉज क्रोस को हटा कर चत्रपती शिवाजी की शाही मुहर को स्थान दिया गया। देश की खोई हुई विरासत को वापस लाना मोधी सरकार की प्रास्मिक ताउं में से एक है। भारत में सदियों से अंगिनत बेश कीमती कलाकृतियां चोरी होती रही और उन्हें तसकरी कर दूसरे देशों में ले जाया गया। इन में से कुछ सांस्कृतिक और धार्मिक रूप से भारत के लिए बेहत महत्वपूर न थी। मोधी सरकार ने इस समस्या की गंभीरता को समझते हुए ब्रिंगिंग बैक आवर गौड्स के लिए आगे बढ़कर काम किया। कई विदेशी दौरों पर प्रधानमंत्री मोधी ने इस पर चर्चा की। इसी का परिणाम है कि आज कई देश चोरी हुए बेशकीमती शिल्प और अंठीक कलाकृतियों को बापसी के लिए स्वेम भारत से संपर्क साध रहे हैं। भारतिय संस्कृती और धरोहर के सबसे बड़े दस्तावेज हैं। वो राष्ट्रे नायक जिन्होंने अपना जीवन देश के लिए समर्पित कर दिया। के रूप में स्थापित किया। दलितों और वन्चितों को मुख्यधारा में नाने और इतिहास में उनके अमर योगदान को याद रखने के लिए देश में दस ट्राइबल म्यूजियम स्थापित किये जा रहे हैं। जहां ट्राइबल संस्कृति के साथ साथ आदिवासी स्वतंतृता सेनारियों की जहांकी भी प्रस्तुत की जाएगी। समिधान निर्माता डॉक्टर भीम राव अम्बेटकर से जुड़े स्थानों को पंच तीर्थ के रूप में विक्षित किया गया है। मोधी सरकार ने सभी राष्ट्रिय नायकों को उचित सम्मान दिया है। फिर चाहे वो किसी भी दल या विचार धारा के क्यों ना रहे हो। दिल्ली में पीम मोधी ने नए प्रधानमंत्री संग्रालय का उद्गाटन किया। जिसने भारत के सभी प्रधानमंत्रियों के जीवन और उनके योगदान की बहतरी जांकी देखने को मिलती है। वहीं गुजरात के साबरमती आश्रम के पुनर विकास के माध्यम से महात्मा गान्धी की विरासत को आगे बढ़ाया जा रहा है। मोधी सरकार ने भारत की संस्कृति के पुनर निर्माण में बजट को पिछले वर्षों की तुलना में देड़ गुना तक बढ़ा दिया है। बीते नौ सालों में दस नई वर्ल्ड हेरिटीज साइट को खोजा गया है। PM मोधी ने भारतीय संस्कृति चाप को विश्व में छोड़ा है। आज पूरा विश्व भारत द्वारा शुरू किये गए अंतराष्ट्रिय योग दिवस में अपनी भागिदारी दे रहा है। अंतराष्ट्रिय मिलेट वर्ष भारत के यूएन में संकल्प के बाद 2023 को अंतराष्ट्रिय मिलेट वर्ष भोशित किया गया है। किसी जमाने में विश्व गुरू रहे भारत की संस्कृति में पूरी दुनिया की दिलजस्पी बड़ी है। भारत आने वाले विदेशी परेटकों की संख्या लगातार बढ़ रही है और प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के दूर दर्शी नेत्रत्व में भारत अपनी विरासत पर दोबारा गर्व कर रहा है।